साथियों नमस्कार। panchang dekhna sikhe tatha jyotish bane चैनल में आप लोगों को हार्दिक स्वागत करता हूं। साथियों, हमेशा की भांति आज हम लोग आज सीखेंगे। बहुत से सारे वीडियो आप लोग देख रहे हैं जिसमें हम बताते रहते हैं। तो आए हम लोग सीखते हैं मलमास क्या है। मलमास के बारे में हम लोग जानेंगे। बहुत से सारी बात आप लोग खरमास इत्यादि के बारे में आप लोगों से हमने चर्चा कर लिया है। तो एक भाई हमारे कमेंट किए कि मलमास क्या है और मलमास में हम क्या करें क्या नहीं करें, इसका विचार हम लोग करते हैं। तो मलमास में बहुत होते हैं। एक मलमास जो होता है जो तीन वर्ष के बाद आता है। कुछ उसी में लोग कहते हैं कि अधिक मास किसे कहते हैं या क्षय मास किसे कहते हैं। तो इसकी गणना हम लोग करके देखेंगे और सीखेंगे कि malmas kya hota hai। तो हम लोग आज मलमास के बारे में चर्चा करते हैं। देखें, हम आप लोगों के लिए सरल भाषा में लाए हैं। जैसे देखें, मलमास, अधिक मास एवं क्षय मास क्या है। तो आज देखें पंचांग में मासों की गणना चंद्र मास से या वर्ष की गणना सौर मास से की जाती है। यानी हम लोग जो गणना करते हैं मासों का, उसके अनुसार सौर मास जो होता है उसके अनुसार, यानी सूर्य के अनुसार हमारे क्या गणना है, चंद्र के अनुसार क्या गणना है, सबको जोड़ने के बाद ही निकालते हैं। जैसे बारह है चंद्र मासों का, यानी एक मास जो होता है, एक चंद्रमास एक माह का होता है, उसी प्रकार बारह चंद्रमासों को मिला करके एक वर्ष हम लोग कहते हैं। जो छः मास सौर मास से के लगभग दस दिन लगभग छोटा होता है, यानी तीन सौ पैंसठ दिन छः घंटा बाईस सेकंड का हम लोग एक वर्ष मानते हैं, तो उसमें दस दिन लगभग कम होता है। यानी चंद्रमास सौर मास से, यानी सूर्य के मास से हमारा दस दिन छोटा होता है। प्रायः प्रति तीन वर्ष में जब यह अंतर एक चंद्रमास माने एक महीना एक चंद्रमास के बराबर हो जाता है, यानी दस या तीस, तो सौर वर्ष में तेरह चंद्रमास हो जाते हैं, यानी एक महीना बढ़ जाता है।
तेरहवां मास अधिक मास कहलाता है। इसी अधिक मास को हम लोग पुरुषोत्तम मास भी कहते हैं। सैद्धांतिक रूप से जिस चंद्रमास में सूर्य की संक्रांति न हो, वह अधिक मास या मलमास कहलाता है। तो साथियों, आप लोग भ्रम में न पड़े, चंद्रमास सौरमास दोनों की गणना करके हम लोग मलमास को निकालते हैं। यानी तीन महीना जो आप लोग सुन, तीन दिन जो आप लोग सुने, यानी तीन महीना या तीन वर्ष के बाद जब तीन एक माह की वृद्धि हो जाती है, यानी दस तिया तीस, यानी हर एक वर्ष में दस दिन के जो अंतर यहाँ बताया गया, उसी प्रकार दस तिया तीस यानी तीन, एक महीना तीस दिन का एक महीना होता है। इसलिए उसी के आधार पर तीन वर्ष के बाद चौथा वर्ष चंद्रमास, मलमास, चंद्र और सूर्य के मासों में बारह, दस दिन का अंतर होने के चलते हमारा मलमास माना जाता है। अंग्रेजी में इसी को हम लोग लीप वर्ष कहते हैं, यानी जो हमें एक दिन का घटता बढ़ता है वह लीप वर्ष या अधिवर्ष कहलाता है। लेकिन जो हिंदी का महीना है, जैसे चैत, वैशाख, जेठ, आषाढ़, सावन, ये सब बारह जो महीने हैं, इसी में एक माह की वृद्धि हो जाती है। वही एक मास वृद्धि जो होता है हमारा मलमास कहलाता है। इस दिनों में, मलमास के दिनों में शुभ कार्य वर्जित माने गए हैं। साथियों, यदि वीडियो अच्छा लगता हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।